So now we are going to analyze the output generated by S P S S uh, related to cross tabulation. Uh, जो आउटपुट मैं आपको दिखा रहा हूँ वो रियल आउटपुट है, labour force survey of Pakistan की है, ओल्ड uh, सर्वे है। मैंने दो वेरिएबल्स को लिया और एक क्रॉस टेबुलेशन रन किया इसके अंदर। अब आप इस टेबल को पहले देखें, ये टेबल दो चीज़ों को जाहिर कर रहा है, एक तो जेंडर जिसमें मेल और फीमेल की सेग्रीगेशन है, और principal activities. The people can be employed, unemployed और the people can be out of labour force. ये पाकिस्तान में 10 साल से ऊपर के लोगों का डाटा है। 51,915 पीपल जो कि मेल थे वो एम्प्लॉयड थे, फीमेल इतनी एम्प्लॉयड थी, टोटल इतने एम्प्लॉयड थे। ये जो भी सैंपल लिया गया था, जाहिर है ये पूरे पाकिस्तान का सैंपल नहीं है, लेबर फोर्स सर्वे पूरी पॉपुलेशन का सैंपल नहीं होता जैसे कि पॉपुलेशन सेंसस में होता है, बल्कि ये सिलेक्टेड हाउसेज होते हैं। इस वक्त इसके जो टोटल रिस्पोंडेंट हैं जिनका ये डाटा लिया गया है फॉर एग्जांपल, वो one lakh fifty seven thousand three hundred and seven है। ये सिलेक्टेड वेरिएबल है सिर्फ दो, ये डाटा इससे ज़्यादा हो सकता है। तो टोटल इस डाटे के अंदर एक लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ सात में से इतने लोग एम्प्लॉयड हैं, इतने अनएम्प्लॉयड हैं, इतने लेबर फोर्स का हिस्सा ही नहीं है। अब ये जो एम्प्लॉयड हैं उसमें इतने मेल हैं, इतने फीमेल्स हैं, और जो मेल हैं उसमें इतने अनएम्प्लॉयड हैं, फीमेल्स में इतने अनएम्प्लॉयड हैं, फीमेल्स में इतनी ख़वातीन छप्पन हज़ार चार सौ चौरानवे लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं है, और मेल्स में बाईस हज़ार नौ सौ नब्बे लोग ऐसे हैं कि जो कि लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं है। ये सारी डिफरेंट डायमेंशंस हैं। अब ये जो टेबल है ये टू बाय थ्री का है, यानी कि जेंडर की कैटेगरीज दो हैं और प्रिंसिपल एक्टिविटीज़ तीन कैटेगरीज में है। मैं इस टेबल को फर्दर एक्सटेंड कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे रूरल और अर्बन का वेरिएबल भी डाल दूँ, प्रोविंसेस का भी डाल दूँ, तो ये फर्दर एक्सटेंड हो जाएगा। ये एक ऐसा कॉम्प्लिकेटेड टेबल होगा जिसका एनालिसिस आपको ये बताएगा कि अर्बन एरियाज़ में अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है, मेल में क्या है, फीमेल में क्या है, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या है। मैं इसमें एक और वेरिएबल डाल सकता हूँ, फॉर एग्जांपल लिटरेसी रेट की बुनियाद पे मेल्स कितने परसेंट अनएम्प्लॉयड हैं, फीमेल्स कितने परसेंट अनएम्प्लॉयड हैं। तो we can generate a multiple multiple information with the help of a simple technique which is known as cross tabulation. अब अगर आपसे ये पूछा जाए कि टोटल फीमेल्स कितनी हैं, तो ये टोटल फीमेल्स हैं, टोटल मेल्स इतने हैं, टोटल ऐसे लोग जो कि लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं है वो ये हैं। उनमें से अब इसकी परसेंटेज कैलकुलेट करना मुश्किल है। जैसे मैंने आपको पहले कैलकुलेट करके दिखाई, इसका ये मतलब नहीं है कि आप हर वक्त हाथ से कैलकुलेट करते रहेंगे। मैंने नेक्स्ट टेबल में इसी टेबल की परसेंटेजेस को कैलकुलेट किया है, कंप्यूटर ही करता है, एस पी एस एस इसको करके देता है। Look at this table. तो again this table shows the principal activities of people On the basis of gender. अब आप देखें ये काउंट सेम है जो अभी आपने पिछले टेबल में देखे हैं, ये तादाद सेम है, लेकिन यहाँ पे एक और रो का इजाफा हुआ है जो कि ये बता रही है कि within sex same, within gender और सेक्स। अब आपने ये बेसिकली इसका टोटल देखें, ये हंड्रेड परसेंट डिस्ट्रीब्यूशन है मेल्स की, यानी कि पाकिस्तान ये जो डाटा है इसमें अस्सी हज़ार आठ सौ नवासी ऐसे लोग हैं जो कि मेल्स हैं, उनमें से बाईस हज़ार नौ सौ नब्बे लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं है, कुछ अनएम्प्लॉयड हैं, कुछ एम्प्लॉयड हैं। इनकी परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन क्या है वो आपको ये रो बता रही है। इसको इंटरप्रेट करना सीखें। हंड्रेड के साथ उन्होंने इसको यानी कि परसेंटेज हंड्रेड में कैलकुलेट होती है। इस रो का मतलब ये है कि if there are hundred males in Pakistan, sixty four point two percent of them are employed, seven point four are unemployed and twenty eight point four percent are not part of labour force. ये पॉपुलेशन वो है जो दस साल से ऊपर है। अब आप नेक्स्ट रो में आइए जो कि फीमेल्स को जाहिर करती है। वो आपको ये बता रही है कि पाकिस्तान में ज़ाहिर है ये जो सैंपल है इसमें छिहत्तर हज़ार के करीब ख़वातीन हैं, लेकिन लोगों को अगर ऐसे बताया जाए कि सेवेंटी सिक्स थाउजेंड ख़वातीन हैं, छप्पन हज़ार लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं है, nine thousand six hundred and thirty seven unemployed हैं, तो इसमें परसेंटेज कैलकुलेट करना मुश्किल है, अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। लेकिन ये रो आपको सारी चीज़ों के मुतल्लिक बता रही है कि जितनी भी ख़वातीन हैं उनमें से तेरह अशारिया पाँच फ़ीसद एम्प्लॉयड हैं, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट अनएम्प्लॉयड हैं, सेवेंटी फोर परसेंट तकरीबन लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं है। अब आप देखें कि आपको क्या डिफरेंस नज़र आ रहा है मेल्स में और फीमेल्स में, किस में अनएम्प्लॉयमेंट रेट ज़्यादा है। मेल्स में सेवन पॉइंट फोर है, फीमेल्स में ट्वेल्व पॉइंट सिक्स है। एम्प्लॉयमेंट रेट को देखें, सिक्सटी फोर मेल्स में, थर्टीन पॉइंट फाइव फीमेल्स में। आउट ऑफ लेबर फोर्स जो कि लेबर फोर्स का हिस्सा नहीं होते, females seventy four percent, males twenty eight percent. There is a drastic and significant difference between males and females labor force participation rate, unemployment rate, employment rate and principal activities. आपने देखा कि एक टेबल से हमने कितनी इंफॉर्मेशन जनरेट की है। अभी हमने सिर्फ रो वाइज एनालिसिस किया था। नेक्स्ट टेबल देखें। अब इस टेबल में डाटा वही है, लेकिन जो एनालिसिस किया गया है वो कॉलम वाइज किया गया है, क्योंकि यहाँ पे ये लिखा है कि विद इन प्रिंसिपल एक्टिविटीज़। आप विद इन प्रिंसिपल एक्टिविटीज़ आप पहले कॉलम को देखें, एम्प्लॉयड हैं fifty one thousand, ten thousand two hundred and ninety seven उसमें फीमेल्स हैं, बाकी मेल्स हैं, और टोटल ये लोग हैं जो कि एम्प्लॉयड हैं।
क्वेश्चन ये बनेगा कि पाकिस्तान में जितने भी लोग एम्प्लॉयड हैं उनमें से कितने परसेंट मेल्स हैं, कितने परसेंट फीमेल हैं। पाकिस्तान में अगर हंड्रेड लोग एम्प्लॉयड हों, उन हंड्रेड में से 83.4 परसेंट मेल्स होते हैं, 16.6 परसेंट फीमेल्स होती हैं। तो there is a huge difference between employment rate, distribution of employed people among males and females. So if there are 100 people in Pakistan who are unemployed, what percentage of them are females? 61.7%. What percentage of them are males? 38.3%. सारे पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयड लोगों में ज़्यादातर ख़वातीन होंगी, कम जो है वो ये होंगी। ये पार्टिसिपेशन रेट नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट नहीं है, this is the absolute number of unemployed. Similarly you can analyse out of labour force people. तो पिछली स्लाइड में रो वाइज एनालिसिस था, इस स्लाइड के अंदर कॉलम वाइज एनालिसिस है। इस दफ़ा यहाँ पे हंड्रेड नज़र नहीं आ रहा, बल्कि हंड्रेड आपको नीचे नज़र आता है। इसका मतलब ये कि आपने कॉलम वाइज एनालिसिस करना है, यही यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है। नेक्स्ट और फाइनल स्लाइड में आप देखें कि मैंने काउंट्स को डिलीट कर दिया है and this is the analysis of principal activities of people on the basis of male and female. जब यहाँ पे लिखा होगा विद इन सेक्स तो ये वही है जो पहले आपने देखा था। जब लिखा होगा within principal activity you need to stick to this column only. फिर आप इसको इस लिहाज से करें जो भी पिछली स्लाइड में आपने देखा है। तो there are number of questions we can generate. For example I can ask कि among unemployed people what percentage of them are females. Unemployed पे चले जाएं और विद इन प्रिंसिपल एक्टिविटीज़ में फीमेल में देखिए 61.7%। So everything depends upon how you ask question, और उसके बाद इसकी डायरेक्शन आपने सेट करनी है, उसके मुताबिक आपने इसको आंसर करना है। तो there is an association between gender of a person and principal activity. We have seen with the help of contingency table और क्रॉस टेबुलेशन।